असलावालेकूम उम्मीद करती हूँ कि आप सर्फ खेरेस होंगे चलिए मैं आज बनाने जा रही हूँ डोंडे और चने की डाल आप लोग देख सकते हैं यह चने की डाल है धोके साफ करके एक आदा गंटा बिगने रखी हूँ यह टमाटे है चारपान टमाटे कट करके रख नमक है यह तेल है यह मिडची पोड़र है यह हल्डी है यह अद्रकलेशन का पेस्ट है एक खोती मीर है छे साथ हरी मिडची है यह करिया पक है चलिए मैं आप बनाने का तरीखा बटलाऊंगे चलिए मैं पहले डाल गला लूंगी बिस्मिला इन दाल गलने के लिए अश्वाय आप लोगों को बतलेओंगे माशला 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 अपको को देख सकते हमे यह मेरी बाल एतके है अब मैं इसको ही खट और मिलंगेशना स्वीD थोरा मेरे मासाले को मैं को उन्यूंगी आप लग सकते हैं है यह क्श्छी तरी दूरीन अफ़ को बाड़नी को अर मेरे टमाटों को अच्छी तरीक निला लूगी आप लोग देख तकते हैं अब में इसको एक सितो में निकाला है मेरे टमाटे अशी से भूनी गए है अब मैं ये दोंडे मिला रही हूँ में दाल suffers को शीनी कर्में छे बिना अदि आथी दाल हैं मैं फिर तोड़े सी दाल उठाके रहोंगे ताकि इसके संगर बात मिला पानी भी दाल रही हूं डॉंड़े लिए आप लोग देख सकते हैं अबस ये तीन सीटी में में पतार लोगी मासला मासला आप लोग सकते हैं ये मेरे डॉंड़े अच्छी तरीखे से गल चुके हैं अमें थोड़ा सा कोटी में जाए ये तीन-चार हरी मिर्ची है मैं ये डाल रकीती हैं आओ मैं ये दम पर दार रही हूं दाल को भी माशला आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छी खुचबोह और ही है मेरे डॉंड़े टमाटे चनी की दाल की माशालला आप लोग देख सकते हैं यह मेरे डूंडे टमाटे चनी की डाल बन चुकी है आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छी खुजवा रही है मेरे चनी की डाल की डूंडों की अब मेरा सालन बन चुका है अमें चुला बन करें मसला आप लोग देख सकते हैं ये था मेरा सालन डोंडे टमाटे चने की दाल आप लोग भी एक बार मेरी तरीशते पका के देखिए बहुत मज़े का बनता है मेरी वीडियो को लाइक करो शेयर करो, सब्सक्राइब करो अगले वीडियो में मिली हुँगी मैं आप लोगों के साथ अल्ला हफीस